नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटुब चैनल में फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों आज बात करने वाले हैं मोटापे के उपर मोटापे से आजकल कौन परेशान नहीं है और दोस्तों परेशानी वाली बात तो है ही मोटापा सिर्फ खूबसूरती नहीं बलकि कैई बीमारियों को जाल में भी फसा सकता है मोटापा भी कैई तरीके का होता है जैसे कैई लोगों का तो पेट बाहर निकलाता है और कैई लोगों के पूरे सरी पर चर्वी जम जाती है इसके कैई कारण हो सकते हैं जैसे आजकल का खान पान, ज़्यादा तला हुआ खाना, कोल्ड डिंग, पीज्या, ज़्यादा मिठा, आजकल मोटा पेके मुख्यकारन होते हैं मोटा आदमी या औरत अपनी आपको कमफर्टेवल महसूस नहीं करता फिर आपना मोटा पा कम करने के लिए तरह तरह के नुश्के अपनाता है और मार्किट में आने वाली महंगी से महंगी दवाई खाता है जिसका काम सिर्फ सरीर का पानी सुकाना होता है जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी सरीर में 70% पानी प्याजाता है मालो अगर आपके सरीर का वजन 100 किलो है तो उसमें 70% पानी होता है यह होना भी जरूरी होता है क्योंकि सरीर को पानी की जरूरत होती है दोस्तो अगर यह पानी की मात्रा कम हो जाए तो हमें बहुत से गंबीर विमारिया होनी शुरू हो जाती है करने की महंगी से महंगी दवाई सिर्फ इस्टेरड होती है जब तक हम इन दवाईयों को खाते हैं तब तक फायदा देती है अगर खाना छोड़ दे तो फिर से हमारी वही आलत हो जाती है दोस्तो अगर आपको सुष्ट रहना है तो आपको बाजार की महंगी महंगी दवाईयां खाने से बचना है बाजार की दवाईयां साइड डिफेक्ट भी बहुत करती है अगर आप सच में वजन कम करना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा एक घरेलू नुसका जिसके सेवन से आप बिना किसी साइड डिफेक्ट के दो अपतों में अपना मोटा पैसे चुटकार अपा सकते है बात करते हैं नुसके की उसके लिए जो आवेक सक्समागरी है वह है जीरा दोस्तों जीरा आपको किचन में मसाले के रूप में भी मिल जाएगा दोस्तों आपको दो चमच जीरा लेना है एवं एक गिलास पानी लेना है एक गिलास पानी में दो चमच जीरा रातवर भीगोने रग दें फिर सुबा उठकर इसे भगोने में उबाले इसे जब तक उबालें जब तक की आदा कप मारी ना रह जाए फिर उसके बाद इसे छान लेना है और फिर सुबा चाय की तरह खाली पेट इसका सेवन करना है इसके सेवन से सरीर में जमी मोटी से मोटी चर्वी गायब होने लगेगी और आप बिना पैसे खर्च की अपना मनपसंद सरीर पा सकते हैं दोस्तो अगर आपको इसके रिजल्ट एक या दो अपते में ना आए तो आप इसे तीन से चार अपता भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तो इसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है दोस्तो ध्यान देने वाली बात है कि आपको चावमीन, बर्गर, तली हुई चीजें, पिज्जा, कोल्ड रिंक और ज्यादा मीटी चीजें आदी बंद करनी होंगी क्योंकि मोटा पैकी मुख्य बज़े यही चीजे होती है दोस्तो आपको जल्दी रिल्ट पाना है तो आपको सुबह थोड़ी रनिंग, युवा जिंबी कर सकते हैं ऐसा करने से आपका मोटा पा भी जल्दी खतम हो जाता और सिर्फ आपका मोटा पा ही खतम नहीं करेगा बलकि आपका सरीर सुष्टे भी रखेगा तथा बीमारियों से भी बचाएगा दोस्तो आपको हमारे एन उसका कैसा लगा, कमेंट करके बताएं ऐसी हैल से जोड़ी वीडियो के लिए हमारे चैनल आज ही सब्सक्राइब करें धन्यवाद